Hi friends, welcome back to my channel love life with Rashmi और मैं हूँ रश्मि। आज मैं आपके लिए बहुत ही सिंपल और टेस्टी रेसिपी लेके आई हूँ जिसका नाम है इंस्टेंट मैंगो पिकल। ये इसको बनाने में आपको बस थर्टी मिनट्स लगते हैं और आप इसको काफ़ी दिन तक स्टोर करके रख सकते हो। तो चलिए सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए मैंगो, कच्चा आम चाहिए। ये जितना खट्टा हो उतना अच्छा है। इसकी साइज़ देखिए काफ़ी बड़े साइज़ का है। तो ऐसा दो आम ले लिया है मैंने। Mustard oil one cup, सौंफ हाफ़ टेबल स्पून, मेथी वन फोर टेबल स्पून, जीरा हाफ़ टेबल स्पून, हल्दी powder one tablespoon, salt two tablespoon, red chilli powder three tablespoon, हींग हाफ़ टी स्पून, अनियन सीड्स और कलौंजी हाफ़ टी स्पून। और गार्लिक लिया है, दो बल्ब्स लिए हैं गार्लिक के मीडियम साइज़ के। सबसे पहले ये जो कढ़ाई ले लेंगे और जो हमारे ड्राई मसाले हैं, मेथी, सौंफ और जीरा, इन तीनों को ड्राई रोस्ट करेंगे। फ्लेम हमारा मीडियम रहेगा ताकि ये जले ना। देखिए इनका कलर चेंज हो गया, अब गैस बंद करके इनको निकाल लूँगी। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इनका एक पाउडर बना लेंगे ग्राइंड करके। अब मैंगो को वॉश कर लिया है मैंने। अब इसको अच्छे तरीके से टॉवल से इसका जो पानी है उसको ड्राई कर लेंगे। पानी ड्राई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मैंगो को ड्राई करना, नहीं तो हमारा जो पिकल है वो ख़राब हो जाएगा। अब एक पीलर की मदद से इसका स्किन निकाल लेंगे, इसका स्किन पील कर लेंगे। आप चाकू की मदद से भी पील कर सकते हो। अब इसका ऊपर वाला जो पार्ट होता है इसको कट करके निकाल लेंगे चाकू से। अब एक ग्रेटर लेके इसको ग्रेट करेंगे इस तरीके से। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से ग्रेट हो रहा है। इसी तरीके से दोनों मैंगो को मैं ग्रेट कर लूँगी। ये देखिए हमारा मसाला भी रेडी हो गया है, इसको पीस लिया है, इसका एक पाउडर बन गया है अच्छा सा। मैंगो ग्रेट हो चुका है और जो गार्लिक है उसको पील कर लिया है मैंने। अब इनको क्रश करना है। अगर आपके पास क्रश करने वाला है तो आप उसमें कर सकते हो, और अगर आपके पास क्रश करने वाला नहीं है तो मेरी तरह एक स्टील की छोटी सी ग्लास ले लें और उसमें सबको डाल के और बेलन की मदद से इनको कूट लेना है। और ये बेलन से भी अच्छे से क्रश हो जाता है। देखिए ये है जुगाड़।
हमारा गार्लिक अच्छे से क्रश हो गया है, इसको बहुत ज़्यादा क्रश नहीं करना है। ये देखिए, अब गैस ऑन करके एक कढ़ाई ले लेंगे, उसमें अपना मस्टर्ड ऑयल डाल देंगे। मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं, बट मस्टर्ड ऑयल का टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है पिकल में। इसको चेक कर लेंगे, ऑयल को बस हल्का सा गर्म करना है और उसी समय फिर ये कलौंजी डाल देंगे और हींग डाल देंगे। ध्यान रहे हमारा ऑयल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का गर्म होगा तभी ये प्रोसेस स्टार्ट कर देंगे। अब इसमें रेड चिली पाउडर उसको भी डाल दूँगी मैं और इसको डाल के बस एक ही बार चलाना है। फिर इसमें अपना जो क्रश किया हुआ गार्लिक था वो डाल दूँगी। इसको भी बस एक दो बार चलाना है और फिर हमारा जो मैंगो है, ग्रेटेड मैंगो, उसको डाल देना है। इन सबको अच्छे तरीके से मिक्स करना है और बिना ढके हुए हाई फ्लेम पे इनको थोड़ी देर लगभग पाँच मिनट तक भूनना है। ये देखिए पाँच मिनट हो गए हैं, इस तरीके से पूरा मसाला मिक्स हो गया है हमारा। अब इस पॉइंट पे इसमें हल्दी और सॉल्ट डाल दूँगी। सॉल्ट डालने के बाद इससे थोड़ा पानी निकलेगा। इसको मीडियम फ्लेम पर फिर और पकाना है, बट ध्यान रहे इसको ढकना नहीं है, इसको बिल्कुल इसी तरीके से भूनते रहना बिना कवर किए हुए, ताकि इसका जो पानी है वो पूरा पानी हमारा निकल जाए। ये देखिए लगभग पंद्रह मिनट तक भून लिया है मैंने और इस तरीके का हो गया है। अब इसमें जो भुना हुआ मसाला था हमारा, मसाला पाउडर, वो मसाला पाउडर डाल देंगे। ये देखिए पाउडर डालने के बाद इस तरीके का हो गया है। थोड़ा और भून लिया है मैंने पाउडर डालने के बाद। अब ये देखिए इसका टेक्सचर, ये ऑलमोस्ट हो गया। अब इसमें पानी ज़रा सा भी नहीं दिख रहा है, केवल ऑयल ऑयल दिख रहा है। तो ये हो गया है। इस पॉइंट पे एक बार सॉल्ट भी टेस्ट कर लीजिएगा, अगर आपको सॉल्ट कम लगेगा तो थोड़ा सा सॉल्ट डाल दीजिएगा। और अब हम गैस बंद कर देंगे। गैस बंद करके इसको ठंडा करके मैंने एक ग्लास जार में निकाल लिया है। ध्यान रखें कि इसको पहले ठंडा कर लें, उसके बाद ही इसको निकालें। और ये हमारा टू टू थ्री मंथ्स तक आराम से रह जाएगा अगर आप इसको बाहर रखते हैं। और अगर आप फ्रिज में रखते हैं तो सेवन टू एट मंथ्स तक आपका आराम से चलेगा ये पिकल। बस इसको एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रखना है। तो ये जो ग्लास जार है मेरा, ये एयर टाइट है। अब इसको मैं कवर कर दूँगी, बट ये जब बिल्कुल ठंडा हो जाए तभी इसको कवर करना है। I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको फटाफट से लाइक और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर दीजिए।
और अगर आप मेरे ऐसे वीडियोस और देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलती हूँ आपसे मेरे नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, आप इसको ना ज़रूर बना के देखना घर पे और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपका कैसा बना। ये बहुत ज़्यादा यमी होता है, तो इसको प्लीज़ ट्राई करना घर पे, ठीक है ना। मिलती हूँ आपसे मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love your life.